हेलो viewers, आज हम सीखेंगे ek ank ka ghatana. तो सबसे पहले हम एक अंक की दो संख्याएँ लेते हैं। तो हमने लिया चार और तीन, यानी कि हमें चार में से तीन को घटाना है। तो सबसे पहले हम चार के लिए चार लाइनें खींचते हैं, एक, दो, तीन, चार, और इसमें से हमें क्या घटाना है? तीन। तो इन चार लाइनों में से हम तीन को काट देते हैं, एक, दो, तीन। तो कितनी लाइन बच गई? एक। यानी कि चार में से तीन को घटाने पर हमें क्या मिला? एक। आइए अब छः में से चार को घटाते हैं। तो वैसे ही हम छः के लिए खींचते हैं छः लाइन, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, और इसमें से हमें क्या घटाना है? चार। तो इन छः लाइनों में से हम चार लाइनें काट देते हैं, एक, दो, तीन, चार। हमने चार लाइनें काट दी, तो कुल कितनी लाइनें बची? एक और ये दो, यानी कि छः में से चार को घटाने पर हमें क्या मिलेगा? दो। आइए अगला उदाहरण देखते हैं। अब हमें पाँच में से दो घटाना है। तो वैसे ही पहले पाँच के लिए हम कितनी लाइनें खींचेंगे? पाँच। तो पाँच लाइनें खींचते हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच। और इसमें से हमें क्या घटाना है? दो। तो दो के लिए हम दो लाइनें इसमें से काट देते हैं, एक और ये दो। तो देखते हैं कुल कितनी लाइनें बची, गिनते हैं, एक, दो, तीन, यानी कुल कितनी लाइनें बच गईं? तीन। तो इस प्रकार पाँच में से दो घटाने पर हमें क्या मिला? तीन। अब वैसे ही हम सात में से पाँच को घटाएंगे, तो ऊपर सात है, तो सात के लिए हम खींचते हैं सात लाइन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, और इसमें से हमें क्या घटाना है? पाँच। तो अब इन सात लाइनों में से पाँच लाइन हम काट देते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो कुल कितनी लाइनें बची? एक और दो, यानी कि दो लाइनें बची। तो सात में से पाँच घटाने पे क्या मिलेगा? दो। आइए अब अगले सवाल को हल करते हैं। अब हमें नौ में से चार घटाना है। तो पहले हमारी संख्या है नौ, तो नौ के लिए हम कितनी लाइनें खींचेंगे? नौ लाइनें। तो नौ लाइन खींचते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, और इसमें से हमें घटाना है चार। तो अब इसमें से हम चार लाइनें काट देते हैं। एक, दो, तीन और चार। तो चार लाइन काटने के बाद कुल कितनी लाइनें बची, आइए गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, यानी कि कितनी लाइनें बची? पाँच। तो इस प्रकार नौ में से चार घटाने पर हमें क्या मिलेगा? पाँच। आइए अगले सवाल को हल करते हैं। अब हम आठ में से तीन को घटाएंगे। तो पहले हमारी संख्या है आठ, तो आठ के लिए हम वैसे ही आठ लाइनें खींचते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, और इसमें से हमें घटाना है तीन। तो तीन लाइनें हम काट देते हैं। एक, दो, तीन। तो अब कुल कितनी लाइनें बची? एक, दो, तीन, चार, पाँच, यानी कि पाँच लाइनें बची। तो आठ में से तीन घटाने पर हमें क्या मिलेगा? पाँच। आइए अगला उदाहरण देखते हैं। अब जो है छः में से तीन घटाएंगे। तो छः के लिए हम खींचते हैं छः लाइन। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, और हमें घटाना कितना है? तीन। तो इसमें से हम तीन लाइनें काट देते हैं, एक, दो, तीन। तो तीन लाइनें काटने के बाद कुल कितनी लाइनें बची गिनते हैं, एक, दो, तीन, यानी कि छः में से तीन घटाने के बाद हमें क्या मिलेगा? तीन। वैसे ही अब अगला उदाहरण देखते हैं। अब हमें घटाना है पाँच में से पाँच। तो पहले पाँच के लिए हम खींचते हैं पाँच लाइन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और इसमें से हमें घटाना है पाँच। तो अब पाँच लाइनों को काट देते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो अब कितनी बची? जीरो, यानी कि कुछ भी नहीं। तो पाँच में से पाँच घटाने के बाद क्या लिखेंगे? शून्य। अब हम आठ में से दो को घटाएंगे। तो पहले हम आठ के लिए खींचते हैं आठ लाइनें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, और इसमें से हमें घटाना है दो। तो इसमें से हम दो लाइनें काट देते हैं, एक, दो। तो दो लाइनें काटने के बाद अब कितनी बची गिनते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, यानी कि आठ में से दो घटाने के बाद क्या मिलेगा? छः। अगला सवाल है सात में से तीन घटाना है। तो सात के लिए हम पहले सात लाइनें खींचते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, और हमें घटाना है उसमें से तीन। तो तीन लाइनें हम काट देते हैं, एक, दो, तीन। अब कितनी लाइनें बची गिनते हैं, एक, दो, तीन, चार। तो कितनी बची? चार, यानी कि सात में से तीन घटाने के बाद हमें क्या मिलेगा? चार।
अब हमें घटाना है छः में से एक। तो पहले छः के लिए हम कितनी लाइनें खींचेंगे? छः लाइन। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। और इसमें से हमें क्या घटाना है? एक। तो एक लाइन हम इसमें से काट देते हैं। तो अब देखते हैं कुल कितनी लाइनें बची, गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो कुल कितनी लाइनें बची? पाँच। यानी कि छः में से एक घटाने के बाद हमें क्या मिलेगा? पाँच। तो ये दो अभ्यास प्रश्न हैं जिनके उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो वीडियो देखने के धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।